नमस्कार, आप देख रहे हैं खास खबर। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। भारत कोरोना का दर्द अभी झेल ही रहा था कि बर्ड फ्लू ने देश में दस्तक दे दी है। भारत के कई राज्यों में बर्ड फ्लू का शिकार हो चुके हैं। इसी की वजह से देश के कई राज्यों ने अलर्ट जारी कर दिया है। Rajasthan, मध्य प्रदेश, Kerala, Himachal प्रदेश समेत कई राज्यों में पक्षियों के मरने की खबर आ रही है। सैंपल में बर्ड फ्लू की पुष्टि भी हो रही है। अब सवाल उठता है कि सरकार इससे बचने के लिए क्या करेगी? क्या ऐसे पक्षियों को मारने के आदेश जारी किए जाएंगे जिससे इंसानों का सीधा संपर्क है? क्योंकि इंसानों को बचाने के लिए उन पक्षियों को मरना जरूरी है जिन्हें इंसान किसी भी तरीके से खाता या पालता है। आइए जानते हैं कि बर्ड फ्लू में पक्षियों को क्यों मारा जाता है। बर्ड फ्लू से बचने के लिए तीन चरणों में अलग-अलग तरीके से अपनाए जाते हैं। पहला फेज में प्री पेंडेमिक यानी महामारी से पहले, इससे इंसानों को बीमारी होने से बचाने का प्रयास किए जाते हैं। इसमें सभी पक्षियों को मारना शामिल हो जाता है। इसके बाद अर्ली वार्निंग सिस्टम को मजबूत किया जाता है। दूसरे फेज में संक्रमण के सोर्स यानी कि वायरस की रोकथाम की व्यवस्था की जाती है। तीसरे फेज में महामारी घोषित कर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसे रोकने का प्रयास किए जाते हैं। बर्ड फ्लू के दौरान पक्षियों को मारना किलिंग कहलाते हैं। इन पक्षियों को मा-, इसलिए मारा जाता है क्योंकि ये इंसानों के खाने में उपयोग होते हैं, या फिर ऐसे पक्षियों को मारा जाता है जिससे सीधे तौर पर इंसान का संपर्क होता है, जैसे कौवा, बतख, कबूतर आदि। ये पक्षी आमतौर पर पर्यटन स्थलों पर भी मिल जाते हैं। मुर्गियां आदि खाने के उपयोग में आती हैं, इसलिए इन पक्षियों में जैसे ही बर्ड फ्लू के लक्षण दिखते हैं, सरकार किलिंग को एक प्रावधान बनाकर रखती है। स्थिति गंभीर होने पर पक्षियों को मारने के आदेश भी दिए जाते हैं। जब भी किसी पोल्ट्री फार्म पर पक्षियों को मारा जाता है तो उसके चारों तरफ एक से पाँच किलोमीटर की दूरी को प्रतिबंधित इलाका घोषित कर दिया जाता है। ये इलाका अत्यधिक निगरानी में भी रखा जाता है। दो से दस किलोमीटर की दूरी के बफर जोन भी माना जाता है, यानी अगर बीमारी फैलती है तो इस इलाके को प्रतिबंधित इलाका घोषित कर बफर जोन को बढ़ा दिया जाता है। H five N one virus को रोकने के लिए साल दो हज़ार चार और दो हज़ार पाँच में इसी तरीके के प्रयास दुनिया भर में किए गए थे। दो हज़ार चार और दो हज़ार पाँच के बीच H five N one bird flu virus को रोकने के लिए सिर्फ एशिया में दस करोड़ से ज्यादा मुर्गियों को मार दिया गया था। हालांकि इससे उन किसानों को बहुत नुकसान हुआ था जिनकी रोजी रोटी मुर्गी पालन से होती है। Food and agriculture organisation of the United Nation F A O के नियमों के अनुसार अगर बर्ड फ्लू या Avian influenza फैलने की आशंका है तो पक्षियों को मारना कानून संगत है। हालांकि साल दो हज़ार तीन और दो हज़ार चार में वियतनाम में किसानों ने अपनी मुर्गियों को मारने से मना कर दिया था। इसके बाद वहां नया कानून बनाया गया। कुछ एक्सपर्ट्स और वैज्ञानिकों का मानना है कि पक्षियों को मारने से बर्ड फ्लू से नहीं बचा जा सकता। ये एक अप्रभावशाली बचाव का तरीका है। ये थोड़े समय के लिए भले ही इंसानों को बचा सकता है, लेकिन लंबे समय के लिए पक्षियों को मारना ठीक नहीं है। एच पी ए आई को रोकने के अन्य तरीके भी हो सकते हैं। प्रभावशाली तरीके से अगर पक्षियों को मारना है तो सही जगह का चयन होना चाहिए। किसान को मुर्गियों के बदले कुछ आर्थिक मदद भी मिलनी चाहिए।
यानी बर्ड फ्लू अब तक दुनिया में चार बार फैल चुका है, यहां तक कि 60 से ज्यादा देशों में महामारी का रूप भी ले चुका है। Avian influenza के कई प्रकार हैं, लेकिन पांच प्रकार के वायरस इंसानों को संक्रमित करते हैं। ये है H five N one, H seven N three, H seven N seven, H seven N nine और H nine H two. Bird flu पक्षियों के जरिए ही इंसानों में फैलता है, इसलिए पक्षियों को सुरक्षित रखने के लिए सभी देशों की सरकारें अलग-अलग मुहिम भी चलाती हैं। फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz world india के साथ। नमस्कार।